नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। इस वीडियो में btsc je की जो महारैली होने जा रही है उसी के रिगार्डिंग सारे अपडेट्स जानेंगे, कितने छात्र पहुंच रहे हैं, कहां पे आप लोगों की रैली किए जाएंगे, तो ये सारा कुछ हम इस वीडियो में आपको बताएंगे। तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इससे आपको btsc je के रिगार्डिंग हर एक अपडेट मिलते रहते हैं। तो जैसे कि btsc je के छात्रों का जो मूवमेंट है, और हमने बताए हुए थे कि जो भी छात्रों के द्वारा या जो btsc je के अभ्यर्थी हैं उनके द्वारा जो मूवमेंट होंगे वो सारे कुछ हम आपको बताएंगे। तो आप लोगों के लिए महारैली का आयोजन किए जा रहे हैं, जो कि रिजल्ट को लेकर, जैसे कि आप सबको पता है कि हाई कोर्ट ने इसको नए सिरे से लागू करने का नियम बनाया है कि नए सिरे से इसको लागू किया जाए और नए सिरे से बहाली की प्रक्रिया होनी चाहिए। जैसे कि सरकार ने इसके लिए हलफनामा दायर भी किए थे हाई कोर्ट में। तो उसी के रिगार्डिंग आप सब की महारैली होने जा रही है, रिजल्ट जारी करो लेकर। और आप सब जितने भी लगभग चौंसठ सौ प्लस चौंसठ सौ प्लस कैंडिडेट है इसके लिए, जो btsc je के लिए, तो उन सारे कैंडिडेटों को निश्चित रूप से आने होंगे। और जैसे कि अनुमान लगाया जा रहा है कि इस बार जितने भी छात्र हैं btsc je को, वो मेजर संख्या में पहुंच रहे हैं। तो क्योंकि आप सब जितनी अधिक संख्या में पहुंचेगा उतने सर, उतने ही सरकार पर दबाव बनेंगे और आप सबके रिजल्ट को लेकर जो आप लोगों की जो रिजल्ट की मांगे हैं वो निश्चित रूप से सुने जाएंगे। और जैसे कि सरकार के द्वारा ही यह हलफनामा दायर किया गया हाई कोर्ट में कि इसको अब नए सिरे से बहाली की प्रक्रिया लाएंगे और नए सिरे से बहाली की प्रक्रिया में चार मंथ का समय मांगा गया है। जैसे कि हाई कोर्ट ने ही चार मंथ का समय दिया है कि चार मंथ के अंदर आप नए सिरे से लाइए और ऐसा कुछ भी नहीं है कि आप लोगों की वैकेंसी को अभी कैंसिल किया गया। यदि कैंसिल निश्चित रूप से किए गए रहते तो बीटीएससी के जो ऑफिशियल आयोग है उस पर दिया गया रहता है, लेकिन बीटीएससी के जो ऑफिशियल जो वेबसाइट है उस पर आप खोल के देखिएगा तो इस वैकेंसी के कैंसिल को लेकर कोई भी नोटिस जारी नहीं किया गया। और इससे पहले जो एक कार्डियोलॉजी विभाग, जो स्वास्थ्य विभाग से संबंधित एक कार्डियोलॉजी पोस्ट पर तीन पोस्टों पर वैकेंसियाँ निकाली गई थी, जिसकी विज्ञापन संख्या एक दो हज़ार तेईस थे, उसी तरह तीन पोस्टों पर निकाली गई थी। तो इनको जो कैंसिल किया गया, इनके रिगार्डिंग ऑफिशियली नोटिस बीटीएससी ने जारी किया था, लेकिन आप लोगों के रिगार्डिंग कोई भी ऑफिशियली नोटिस बीटीएससी की तरफ से जारी नहीं किया गया। सिर्फ हाई कोर्ट में जो यूजीसी केस की सुनवाई हो रही थी उसी दौरान जज के जज ने सुनवाई में बोले कि इसको नए सिरे से लाने चाहिए और चार मंथ का समय दिया है। तो इस और जो बीटेक वाले जो केस है उसका फ़िलहाल चल ही रहा है। और इस जो रैली की अपडेट है वो कहाँ पे आप लोगों को पहुँचना है वो तिथि निर्धारित क-, जैसे निर्धारित होंगे तो हम निश्चित रूप से आपको सारा तिथि कहाँ पे आपको पहुँचने हैं, किस डेट में, जैसे कि डेट को भी कम किया गया, तेईस फरवरी किया गया है। तो वो सारे कुछ हम आपको डिटेल्स में बता देंगे कि कहाँ पे आपको पटना में पहुँचने हैं। तो आप चैनल के साथ बने रहे। यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, इससे आपको BTSC JE की रिगार्डिंग सारे अपडेट मिलते रहते हैं। चलिए हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.